अच्छा इनिशिएट लिया ये जो हैं राजपूत, युवा राजपूत, सबका भला है इसमें। हमें बारह किलो
मुख्तसर बताएं सर कि अब कांग्रेस का क्या रवैया है इसकी, इस उनके प्रति?
कांग्रेस जो है, हमने मतलब ये है कि ये एक निश्चय किया है कांग्रेस ने कि हम इनके साथ शाना बशाना चलेंगे, कटरा में भी शाना बशाना, रियासी में भी जा। और मैं सब लोगों से ये अपील करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ, जब तक मतलब ये अगर बंद की कॉल आए तो बंद करना है, अगर जहाँ इनके साथ जाना हो जाना है। गुलाम नबी आज़ाद जी हैं, इतने साल पार्टी ने उनको सब कुछ बनाया, सब कुछ दिया, जब उनका कोई मतलब
आज़ाद साहब की बात करते हैं, आज़ाद साहब तो अंडरग्राउंड हो गए हैं, वो डीडीसी के सिर्फ इलेक्शन लड़ा और पता नहीं चल के अभी कहाँ चले गए।
अभी वो ना, अगर वो तब छोड़ के जाते तो मानते ठीक है इन्होंने पार्टी बनानी है। तो ऐसे ही उनके साथ हमारे जो विधायक जुगल किशोर जी भूल गए, जाते हैं, आज़ाद साहब भी भूल।
आज़ाद साहब भी भूल गए। नमस्कार, राम राम। आप देख रहे हैं Pahari Express News. तमाम दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। जो हमारे दर्शक नहीं है उनका भी हम हार्दिक स्वागत करते हैं, जो वीडियो बाद में देखेंगे उनका भी हार्दिक स्वागत करते हैं, और साथ में बाद वाले को भी रिक्वेस्ट करते हैं जो दर्शक नहीं है, जो फॉल उनको एक चैनल को फॉलो करना ना भूलें। चैनल को फॉलो करोगे तो हमारी ताकत बढ़ेगी, चैनल की ताकत बढ़ेगी तो समझिए आपकी ताकत बढ़ेगी, और आपकी जब ताकत बढ़ेगी तो आपकी आवाज़ सरकार तक जाएगी, सरकार तक जब जाएगी तो कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आएगी। चलिए, आज हमारे साथ एक सीनियर लीडर बैठे हुए हैं, कांग्रेस के सीनियर लीडर, ये एक्स प्रधान भी रह चुके हैं। अब इनसे आज बातचीत होगी कि कांग्रेस की क्या स्थिति है डिस्ट्रिक्ट रियासी के अंदर, और, और भी बहुत सारे सवाल हो गए। कल राजपूत सभा को लेकर के भी सवाल जवाब हो गए कि राजपूत सभा कांग्रेस का क्या सपोर्ट रहेगा, ये इनसे बातचीत करते हैं। सर, सबसे पहले तो आपका हार्दिक स्वागत है Pahari Express News के अंदर।
धन्यवाद।
सर, पहले सबसे पहले दर्शकों को इंट्रोडक्शन दें, क्योंकि आप लोग बहुत साल, बहुत सालों से अंडरग्राउंड हैं, कांग्रेस बहुत सालों से अंडरग्राउंड है। उस अंडरग्राउंड का आप एक्सपोज करें कि अपना नाम और इंट्रोडक्शन के साथ। सर
नमस्कार जी, मेरा नाम प्रीतम सिंह है। मैं 2000 से लेके 2007 तक ब्लॉक का सदर रहा हूँ, उसके कांग्रेस पार्टी का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का। उसके साथ में हमारा जिला दिया गुलाम नबी आज़ाद साहब ने, जुगल किशोर जी एमएलए थे। उसके बाद हम ज़िले के अध्यक्ष हो गए, तो अठारह तक हम रहे हैं। तो कांग्रेस में हम सक्रिय रहे, हर कुछ आते जाते रहे सब कुछ। अभी हम अपनी पंचायत में 2000 से लेके अठारह तक, सोलह तक हमने सरपंची भी की है, इधर भी हमने नुमाइंदगी की, लोगों की सेवा की है। हम सोशल वर्कर हैं। साइलेंस हम इसलिए रहे कि जब से चौदह के बाद ये सरकार आई है, अंधी बहरी सरकार है, करते झूठ ही बोलते हैं, करते कुछ हैं, बताते कुछ हैं, तो इसलिए हम चुप हो गए, हमारी सुनवाई है नहीं कहीं। सबसे पहले इन्होंने क्या किया कि आते ही राशन कर दिया, पैंतीस किलो मिलता था, पाँच किलो कर दिया। उसके लिए भी जो अंधभक्त हैं वो चुप रहे, डेली वेजर बेचारे तड़पते रहे। बाकी बातें तो हुई। अब देखो एक बड़ा अच्छा इनिशिएट लिया ये जो हैं राजपूत, युवा राजपूत, सबका भला है इसमें। हमें बारह किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर का आना जाना है, ख़ास तौर पर जिनके पास गाड़ियाँ हैं, इतना उनका पेट्रोल नहीं लगता है, तेल नहीं लगता है जितना उनको टोल देना पड़ता है। और बिना मतलब के इन्होंने सोचे बेचारे टोल इधर ले रहे हैं, सड़कें हैं नहीं, पुल टूटे हुए हैं, लेकिन टोल नहीं।
मुख्तसर बताएं सर कि अब कांग्रेस का क्या रवैया है इसकी, इस उनके प्रति?
कांग्रेस जो है, हमने मतलब ये है कि ये एक निश्चय किया है कांग्रेस ने कि हम इनके साथ शाना बशाना चलेंगे, कटरा में भी शाना बशाना, रियासी में भी जा। और मैं सब लोगों से ये अपील करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ, जब तक मतलब ये अगर बंद की कॉल आए तो बंद करना है, अगर जहाँ इनके साथ जाना हो जाना है। इन्होंने देखो हमारे रमन भल्ला जी वर्किंग प्रेसिडेंट हैं, वो अपने लोगों को लेके मिलने के लिए गए, इन बच्चों को मिलने नहीं दिया। ज़बरदस्ती करते हैं, हर बात की ज़बरदस्ती करते हैं, तो झूठ बोल देते हैं। जो इंद्र के रविंद्र राणा जी हैं वो इतने मदारी हैं, इतने झूठ बोलते हैं। तो ऐसे ही ऊपर से जो है ऊपर भेज देते हैं, उनकी मानता कोई नहीं है। एलजी गवर्नर साहब जो हैं उनकी भी कोई तारीफ़ नहीं है। इतने पुल बांधते हैं, जितनी भी मतलब न्यूज़ आती है उनके बारे में ही सुनते हैं, ये कर रहे हैं। जैसे हम जब छः बजे हम दिल्ली से खबरें लगाते हैं तो दस पाँच मिनट की खबर होती है, दस बार प्रधानमंत्री का नाम आता है, ये कर दिया वो कर दिया, है कुछ नहीं, ग्राउंड पे कुछ नहीं है। इसलिए हम
नहीं सर, ठीक है, मान लिया सर आप ग्राउंड में कुछ नहीं, लेकिन ग्राउंड में भी तो कांग्रेस भी नहीं दिख रही है।
ग्राउंड में कांग्रेस देख
अपोजिशन कांग्रेस से खत्म हो गया।
बड़ी हाँ अपोजिशन ऐसी है, बड़ी अच्छी कांग्रेस अभी सरवाइव कर गई है।
क्यों डुबाए इधर, क्यों डुबाए? आप बताएं कि सर पचहत्तर साल हो गए कांग्रेस को, यहाँ तो आपका एक दफ्तर नहीं है। आप बताइए पब्लिक आएगी तो किसके पास आएगी? आप अंडरग्राउंड हो गए पंद्रह साल से, और और भी लीडर कांग्रेस के अंडरग्राउंड हो गए, क्या कारण?
बड़ी मजबूरी है श्रीमान जी, हमने जितना समय दिया पार्टी को, अभी अब भी हम पार्टी के साथ चल रहे हैं, पार्टी के ही हैं, पार्टी के ही रहेंगे। लेकिन जो अच्छे लीडर थे हमारे, जो सब जिनको हमने आगे किया था, अपना तन मन धन सब लगाया था, वो ही छोड़ के 95 परसेंट नाइन्टी परसेंट लोगों को लेके कुछ चले गए। तो
क्या वजह क्या थी सर?
वजह कुछ
जनता ज, जनता तो ये कहती है कि कांग्रेस ने आज तक हमेशा हिंदू एंटी लॉ एक्ट बनाया।
ऐसी कोई बात नहीं है, कांग्रेस सेकुलर है। मैं मेरी यहाँ भी बात होती है, हम ये हमारी मेंबरशिप में भी ये है, हम सब खादी पहनते हैं, आज भी पहनी हुई है। हम ये है कि हर जात पात को किसी को मानते नहीं हैं, हम सबको लेके चलते हैं। वजह ये हुई, जो श्री आज़ाद जी, गुलाम नबी आज़ाद जी हैं, इतने साल पार्टी ने उनको सब कुछ बनाया, सब कुछ दिया। जब उनका कोई मतलब बड़ा अच्छी बात होती, जब वो अपोजिशन के लीडर थे, जब वो हेल्थ मिनिस्टर थे।
जनाब, वो तो अंडर, आजाद साहब की बात करते हो, आजाद साहब तो अंडरग्राउंड हो गए हैं। वो डीडीसी के सिर्फ इलेक्शन लड़ा और पता नहीं चल के अभी कहाँ चले गए।
अभी वो ना, अगर वो तब छोड़ के जाते तो मानते ठीक है इन्होंने पार्टी बनानी है। तो ऐसे ही उनके साथ हमारे जो विधायक इधर
वो बड़े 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 डिस्ट्रिक्ट, दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाके रियासी को तो भूल गए वो, घर को भूल गए वो।
रियासी, हाँ, घर को जुगल किशोर जी भूल गए, जाते हैं, आज़ाद साहब भी भूल गए हैं, लेकिन उनको मैं
आजाद साहब भी भूल गए जनाब। लेकिन आजाद साहब आ जाएंगे सर, रातों रात जब इलेक्शन होगी तब दुनिया को कुरान कुरान उठा के फिर कर देंगे गबन।
आपके माध्यम से उनसे ये प्रार्थना करता हूँ, सुबह का भूला हुआ शाम को आ जाए। जिनको आप लेके गए थे वो आधे से ज़्यादा वापस आ गए हैं। इनको भी मैं आपके माध्यम से ये रिक्वेस्ट करता हूँ, अपोजिशन स्ट्रांग होनी चाहिए, सत्ता में आए ना आए लेकिन अपनी पार्टी में आ जाओ और अपोजिशन करो, देश का भला करो, रियासत का भला करो। यूटी बना दी रियासत।
सर, बीजेपी के खिलाफ एक कांग्रेस बिल्कुल ठप है सर। अगर है तो कोई एनसी है, वो भी भट्ट साहब जो एनसी के जो सेक्रेटरी, उसके अलावा कोई भी पार्टी का बीजेपी के अपोजिशन के मुकाबले खड़ा नहीं हो रहा है। और ये डुबाने वाला कौन है जनाब? देखो, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि डिप्लोमेटिक रिप्लाई मत देखिए, पहाड़ी लोगों को डिप्लोमेटिक, क्यों आप पुराने नेता हो, आप एक्सपोज करोगे नहीं, मुझे पता है, पर Pahari Express News में सीधी सीधी बात बता दीजिए सर, क्या डुबाने वाला कौन है और आगे कांग्रेस क्या करने वाली है?
देखो, जहाँ तक आपने भट्ट जी का सवाल किया, भट्ट जी एक तेज तर्रार लीडर हैं, एनसी में हैं, एनसी का काम कर रहे हैं। कांग्रेस में कोई कम नहीं, आप मत सोचो, आपके सामने आ जाएगा। हम पहाड़ी जो लीडर हैं इनको बतला देना चाहते हैं और आपको भी बतला देना चाहते हैं, आपके चैनल को भी बतला देना चाहते हैं। जब ग्राउंड में आएगा तो देखना कांग्रेस क्या गुल खिलाती है, कैसे आती है। अक्सरियत में आएगी, बिल्कुल आएगी, क्योंकि कटरा में, जम्मू में, उधमपुर में, हर जगह कांग्रेस जो है रियासी में एक्टिव है। और जब वक्त आएगा, ये तो सरकार कराती नहीं है, 14 के बाद 3 साल, 2.5 साल।
सर, एक ऑफिस नहीं है जनाब 75 साल, उसका जवाब दो थोड़ा। जनता चाहती है कि ऑफिस क्यों नहीं है?
हाँ, ये
बीजेपी का ऑफिस है, आपने 75 साल क्या किया? सिर्फ लूट मार किया, जनता कह रही है।
हाँ, नहीं, बोलती है ऐसी, मैं बताता हूँ आपको क्या होता था पहले कि इतनी लूट मार तो की नहीं है, अपना पीसीसी का दफ्तर नहीं है, औकाफ की बिल्डिंग में रहते हैं। हमने लूटा नहीं, ये करोड़ करोड़ रुपए की बिल्डिंग है, बीजेपी ने बनाई है, कुछ नहीं लूटा, कुछ नहीं। हाँ, सेंटर से जब मैडम सोनिया गांधी, राहुल गांधी जी पैसे भेजते थे, हमने दफ्तर किराए पर लेके रखा था। फिर हमारे जो विधायक थे उन्होंने अपनी बिल्डिंग में रखा, फिर वो चले गए तो उन्होंने उधर से उठा दिया। लेकिन आप फॉर your information, आपके
बड़े बड़े विधायक रहे जनाब आपके, और जो दफ्तर में दो कमरे नहीं बना सका वो कैसे विधायक होंगे?
रेंट पर हमारा
नहीं, वो रेंट में रहे, कैसे विधायक होंगे?
है, बड़ा, बड़ा अच्छा दफ्तर है, हम मीटिंग करते हैं। 9 तारीख को इसी महीने की प्रोटेस्ट भी किया था। हर बात पे अपोजिशन करते हैं, बड़ी स्ट्रांग अपोजिशन हमारी, ये मत समझो।
स्ट्रांग अपोजिशन तो आपकी एक ही है, नेहा भगत, नेहा भगत है ना कोई लड़की, वो उसका मैंने हमने वीडियो देखा, हम उसका इंटरव्यू लगा लेने की काफी बार कोशिश किया हमने, लेकिन जनाब वो भी वो वो भी अंडरग्राउंड है, वो भी कैमरा में जब आती है पता नहीं कहाँ से वो क्या कर रही है, वो भी आदमी पता नहीं है।
नेहा भगत भी अपनी बच्ची है, वो अभी मैच्योर नहीं है, पढ़ाई कर रही है, लेकिन वो बात हिमाचल भी जाती है, पंजाब भी जाती है, अच्छी हो
और राहुल गांधी आते तो फिर तो उसको छुट्टी मिल जाती है
ना। वो हाँ, राहुल गांधी आते, लेकिन उसके में है, उसमें टैलेंट है, अच्छा काम करती है। लेकिन आप ये मत समझो कांग्रेस कमज़ोर है, बड़े अच्छे प्रदर्शन हो रहे हैं, बड़े अच्छे। हमने डीसी मैम को जाके, हम जाके उधर उनको सारे जो हमारे जास्ती होती है जाके बताते हैं, उनको वो देते हैं, हम अपना मेमोरेंडम देते हैं, जाने ही नहीं देते हैं अंदर। कि उन्होंने प्रशासन ने देखो कैसा है कि किसी की आवाज़ सुननी आप
जनाब। पानी नाले बिरकरा सब बिक गए और कांग्रेस सब सोई हुई।
पानी नालों को भी ये है, देखो ये इनकी मिलीभगत है, नहीं तो ऐसा है कि पानी नीचे चला गया, लोगों ने कहा कि इसका लेवल डाउन हो गया, इधर से नहीं, लेकिन फिर भी करा माइनिंग करवाते हैं। और जो उनकी गाइडलाइन में आप बेहतर जानते हैं, लोग सब जानते हैं कि 2 मीटर 1 मीटर जाना है, 4-4 मीटर मशीनें लगा के नीचे चले गए हैं, पशु उनमें पड़ गए हैं।
कोई प्रोटेस्ट नहीं भी ना कांग्रेस का, कोई कुछ नहीं, कोई लेना नहीं, कोई देना नहीं। सिर्फ एक सलालिया साहब कभी कभी आते हैं फ्रंट फुट पे, हाँ वो वो कभी कभी आते हैं, वो भी जबरदस्ती।
सलारिया भी कांग्रेस से हैं, बहुत प्रोटेस्ट किया लेकिन आने ही नहीं देते हैं। देखो जो मैं आप शायद नाराज हो जाएंगे, मी, मीडिया भी जो है ना, मीडिया भी जो है नज़रअंदाज कर देती है।
नहीं मुझे नाराज नहीं, आप सच बात बोले
हमने
जनाब। मैं आपने बुलाया हमें,
नहीं, आप आए, धन्यवाद, आप मेरे गरीब खाने में आए, आपने हमसे पूछा।
आप बताइए कि सर मैंने एनसी का और उनका सभी पार्टियों का हम इंटरव्यू लेते हैं सब। आप पहाड़ी एक्सप्रेस का न्यूज़ के क्या अभी तक क्या जानकारी है सर?
हम हमारी और आपकी पहली मुलाकात है, मुझे बड़ा अच्छा लगा। आप एक अच्छे ईमानदार, अच्छे जो हैं मतलब ये मतलब लोगों तक पहुंचा रहे हैं बात। मैं आप पर बड़ा खुश हूँ कि आप अच्छी बातें पूछ रहे हैं। लेकिन जो माइनिंग है, माइनिंग भी मिली हुई है। जब देखो ना अभी बंद भी किया होता है, फिर भी पता नहीं प्रशासन के क्या क्या महकमे में कैसे मिले हुए हैं, गाड़ियाँ भी चलती हैं, सब कुछ होता है, बड़े बड़े खड्डे बन गए हैं, वाटर लेवल नीचे चला गया है। ये है इसका माइनिंग का। इधर हमारी पंचायत है, पंचायत घर में माइन का डीएम भी आया, सब आया, डी मोहतरमा डीसी भी आई, उनको भी बताया, पता है उनको सब। मैडम साहब के बिल्कुल सामने उधर हमारा ये है ना, 500 कनाल से ज़्यादा रकबा है जो पैडी लैंड है, वो ड्राई हो गई, उधर से उधर से भर देते हैं। उसके ऊपर जहाँ से इन्होंने पानी टैप किया हुआ है, डग वेल बनाए हुए हैं पीएचई ने। जल, ऐसे तो बोलते हैं जल शक्ति विभाग, हमने ये कर दिया, वो पाइपें लगा रहे हैं, उखाड़नी पड़ेंगी, ये पानी का लेवल ही नीचे चल गया।
चलिए, चलिए जनाब, शुक्रिया। देखो, मैंने तो अभी लास्ट में एक ही सवाल रहेगा कि करप्शन देखी कि सारी हदें पार होगी डिस्ट्रिक्ट रियासी के अंदर, जीरो में चला गया डिस्ट्रिक्ट, बीस में इक्कीसवें नंबर पर, कोई आपने उसके ऊपर कोई क्या प्रतिक्रिया करो?
<coughs> हाँ, ये भी एक बड़ा अच्छा सवाल पूछा आपने। करप्शन हुई जहाँ जो, जो मेरे लीडर हैं, इनकी नेगलिजेंसी है, इनकी मूर्खता है, जो पैसा आया भी सेंटर से उसको लगा ही नहीं सके, काम डेवलपमेंट कर ही नहीं सके, लड़ते हैं आपस में, एक दूसरे की टांगें खींचते हैं। इसीलिए आपने बोला ना, आप चुप हो गए, साइलेंट हो गए, बोल के क्या करें, सुनने वाला ही नहीं है कोई। मैं आपके चैनल के माध्यम से आपको ये रिक्वेस्ट करता हूँ, आप इसको हाईलाइट करें, लोगों तक पहुँचाएँ कि ग्राउंड में कुछ नहीं हो रहा है, लीडर कुछ नहीं कर रहे हैं। तो आप भी ऐसा नहीं करना जैसे बाकी वाले हैं जो जहाँ से बोल दें ये नहीं आगे भेजना, नहीं भेजते हैं। आप इसको, आप आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने बड़ा अच्छा किया, हम हमारे मन की बात भी पूछ ली। धन्यवाद।
चलिए, चलिए, शुक्रिया, शुक्रिया। ये थे हमारे कांग्रेस के <clears throat> Senior Leader और प्रधान रह चुके हैं। इन्होंने बहुत ठंडे स्वभाव से रिप्लाई दिए और फिफ्टी परसेंट डिप्लोमेटिक तरीके से रिप्लाई दिए इन्होंने। बेचारे अभी भी मुझे लगता है कि ऊपर से इनको, अ, थोड़ा सा, अ, डर भय है, अभी भी, अभी भी खुल के नहीं बोला, खुल से इन्होंने कोई रिप्लाई नहीं दिए, पर फिर भी जनता बहुत बड़ी है, जनता ने इसके ऊपर तय करेगी कि इनका फर्स्ट बार मतलब कि पंद्रह सोलह साल के बाद भी हम मतलब कि रजाई से निकाल के बाहर ले आए इनको, कांग्रेस को बाहर ले आ रहे हैं, रजाई से निकलो, बाहर आओ, अपोजिशन क्या होती है वो देखो क्या है। लेकिन बेचारे चलो ठीक है, इनके पास ऑफिस नहीं है, कुछ नहीं है, पिछले बड़े बड़े नेता लोग वो कांग्रेस के रियासी हैं सारे पीछे, अ, अपोजिशन सारी डुबा दी है बीजेपी ने। लेकिन, अ, बेचारे क्या करें, ये भी डरे हुए सहमे हो गए, बोलते नहीं हैं। अब बोलने क्यों नहीं बोलते हैं, क्यों खुल के नहीं बोलते हैं, बेचारे की इनकी अपनी मजबूरी है। चलिए कैमरामैन के साथ बी एस राजपूत को तो इजाज़त, नमस्कार, जय हिंद।